कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। पिछली कक्षा में हम भोजन के संतुलित आहार एवं पाचन तंत्र को समझे थे। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो भारत के क्षेत्रीय व्यंजन से होगा। जी हाँ साथियों, आप सभी को पता है कि जो हमारा भारत है वो एक विशालकाय देश है। साथ ही यहाँ पर विभिन्न धर्म, समुदाय, भाषा के लोग रहते हैं। साथ ही इन सभी विभिन्नता के आधार पर इनका खान पान भी और रहन सहन भी बहुत अलग होता है। हमने आश्रय में इनके आश्रय को तो देखा था, लेकिन आज जो हमारी कक्षा है वो इनके भोजन पे होगी। विभिन्न प्रकार के राज्यों की विभिन्न प्रकार की विशेषता मिलती है इनके भोजन के आधार पर। तो हम स्टार्ट करेंगे हमारे भारत के क्षेत्रीय व्यंजन से। इस पर विशेष ध्यान दीजिएगा क्योंकि कुछ सालों से सीटेट यहाँ से सवाल कर रहा है। कल्चर से भी आपके सवाल पूछे जाते हैं, वो हम अगली कक्षा में देखेंगे। आज हम भोजन पर देखेंगे, व्यंजन पर देखेंगे। चलिए बात करें तो हम भारत विभिन्न संस्कृतियों का एक समूह है जहां भिन्न भिन्न समूह के लोग निवास करते हैं। उनका खान पान, रहन सहन तथा निवास भी अलग प्रकार से होता है। उस आधार पर भारत में कई प्रकार के क्षेत्रीय व्यंजन भी देखे जाते हैं जो अपने आप में अनोखा है और साथ में इस अनोखेपन के ही कारण हमारा भारत विशिष्ट देशों में से एक जाना जाता है। सबसे पहले राज्य की हम बात करें तो वो हमारा होगा बिहार, जिसकी राजधानी है पटना। तो हम बात करते हैं बिहार की। बिहार का जो क्षेत्रीय व्यंजन है वो सबसे ज्यादा जो फेमस है वो खूबी की लाई और आपका लिट्टी चोखा है। ये क्या आपका खूबी लाई है और लिट्टी चोखा है। Direct examiner match the कॉलम से सवाल करता है आपका, क्या करता है, सीधा पूछता है कि किसी राज्य का आपका नाम दे देगा और साथ में वहां पर व्यंजन दे देगा, ठीक है। इस तरह से सवाल आपको देगा और आपको मैच करना होगा, तो इस तरह से आपके सवाल बनेंगे। तो याद रखिएगा, अगर बिहार की बात आए तो बिहार में सबसे ज्यादा फेमस क्या है, खूबी की लाई और लिट्टी का चोखा। लिट्टी चोखा बहुत ज्यादा ही स्वादिष्ट माना जाता है। मैंने खुद लिट्टी चोखा खाया, लेकिन मैं खूबी की लाई तो फिलहाल नहीं खाई हूँ। तो ये क्या है, हमारे बिहार का सबसे फेमस भोजन है, जिसे हम क्षेत्रीय व्यंजन कहते हैं। चलिए अगला राज्य है हमारा गोवा, एक छोटा सा राज्य है, ठीक है। अगर हम गोवा की बात करें तो इसकी सुंदरता के लिए आप सभी इसे जानते हैं, यहाँ अक्सर लोग जाते रहते हैं। अगर यहाँ के क्षेत्रीय व्यंजन की हम बात करें तो नारियल के तेल से बनी हुई मछली, डायरेक्ट सवाल पूछा गया था, अगर आप प्रीवियस ईयर उठाकर देखेंगे तो ऐसा कौन सा राज्य है जहां पर नारियल के तेल से मछली को तला जाता है, तो याद रखिएगा वो कौन सा राज्य है आपका, गोवा ऐसा राज्य है। आगे बढ़ेंगे, वहां पर नारियल का पेड़ अक्सर बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, इसीलिए वहां पर मछली जो है वो नारियल के तेल से तला जाता है। अब बात करते हैं हांगकांग। हांगकांग की क्या विशेषता है, तो हांगकांग की हम बात करें तो यहाँ पर हांगकांग में सांप का बना व्यंजन खाया जाता है जिसे लिंग हू फेन कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आपका एग्जामिनर सवाल करता है लिंग हू फेन क्या है या लिंग हू फेन कहाँ से संबंधित है, तो याद रखिएगा लिंग हू फेन। आप ये इमेज देख रहे हैं यहाँ पर कैसे कैसे व्यंजन खाते रहते हैं, तो सांपों को काट काट के क्या बनाया गया है, इस प्रकार का व्यंजन बनाया गया है जो एकदम सब्जी जैसा दिख रहा है, और इसे हम क्या कहते हैं, लिंग हू फेन कहते हैं, ठीक है। तो ये सांपों को काट के बनाया जा रहा है, तो ये आपका लिंग हू फेन है, याद रखिएगा। अभी हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने बस्तर देखा, बस्तर में क्या खाया जाता है, लिट्टी चोखा और खूबी की लाई। उसके बाद हमने गोवा देखा, गोवा में बहुत ज्यादा नारियल का पेड़ देखा जाता है और वहां पर मछली किससे तला जाता है, तो नारियल के तेल से तला जाता है। साथ ही हमने क्या देखा, साथ ही हमने हांगकांग देखा और हांगकांग में एक फेमस डिश है जिसे हम लिंग हू फेन कहते हैं, और ये लिंग हू फेन किससे बनाया जाता है, ये लिंग हू फेन आपके सांप से बनाया जाता है। तो ये बहुत फेमस है और आपके एग्जाम में पूछा जाता है। अब हम बात करते हैं हमारे भारत के एक सुंदर राज्य कश्मीर। कश्मीर की हम बात करें तो यहाँ पर क्या फेमस है, तो याद रखिएगा कश्मीर में मछली सरसों के तेल में तला जाता है। लोग यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं, याद रखिएगा जहां पर नारियल तेल आए, आप ऐसे ही याद रखिएगा कॉमन सा कि गोवा में क्या होता है, नारियल का पेड़ बहुत ज्यादा होता है, इसलिए वहां पर क्या किया जाता है, मछली को नारियल के तेल से तला जाता है। लेकिन हमारा जो कश्मीर है वहां पर मछली को किससे फ्राई किया जाता है, तो आपके सरसों के तेल से फ्राई किया जाता है। याद रखिएगा सरसों के तेल से मछली को तला जाता है, जो वहां का एक विशिष्ट क्षेत्रीय व्यंजन है और जो बहुत ज्यादा क्या है, फेमस है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। अब बात करते हैं हमारे प्यारे केरल की। ठीक, केरल की क्या विशेषता है? तो केरल के क्षेत्रीय व्यंजन में क्या देखा जाता है? केले के फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है, ऐसे याद रख लीजिएगा। केरल से केला और केले की सब्जी कहाँ पाई जाती है? केरल में। मतलब वैसे तो ऑल ओवर सब जगह खाई जाती है, लेकिन एक क्षेत्रीय व्यंजन होता है ना, तो यहाँ पर क्या किया जाता है, केले के फूल की सब्जी केरल में खाई जाती है। तो ये बहुत ज्यादा अपने आप में विशिष्ट है। साथ ही हमारा जो केरल है वो मसालों के लिए बहुत ज्यादा क्या है, प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध है, ये सभी आप जानते हैं। तो ये क्या है, हमारा केले का फूल है और केले के फूल से बना हुआ ये क्या है आपका सब्जी है। तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। तो ये हमारा केले के फूल से बना हुआ सब्जी है जो कहाँ पाया जाता है, हमारे केरल में पाया जाता है। इस चीज को भी आपको ध्यान रखना है। ये अच्छा है, हमें पता चल रहा है कि हमारा जो भारत है वहां पर इतने सारे राज्य हैं, वहां का कल्चर हमें देखने को मिल रहा है। चलिए अब बात करते हैं राजस्थान। इस राज्य को कौन नहीं जानता? राजस्थान जिसे हम ये रेगिस्तान, यहाँ पर एक पौधा उगता है जिसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, कौन सा पौधा है वो बताइए, आपको कमेंट बॉक्स में बताना, नहीं तो मैं फिर आंसर बता डालूंगी। चलिए, ऐसा कौन सा पौधा है जो मरुस्थली क्षेत्रों में उगता है? ये आपका सवाल है, आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना। मैंने पिछली कक्षा में इसका आंसर भी आपको बताया, मैं पढ़ा चुकी हूँ, जो पढ़े होंगे आंसर जरूर बताएंगे। चलिए राजस्थानी की हम बात करें तो यहाँ पर दाल बाटी चूरमा बहुत ज्यादा फेमस होता है और मलाई घेवर, घेवर तो बहुत ज्यादा फेमस है, आप सभी जानते हैं। राजस्थान में मुख्य रूप से मलाई घेवर बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, साथ ही दाल बाटी चूरमा भी बहुत ज्यादा क्या है, फेमस है। ये लिट्टी चोखा जैसा दिख रहा है, लेकिन लिट्टी चोखा अलग है आपका और ये दाल बाटी चूरमा अलग है। तो याद रखना है राजस्थान में क्या फेमस है आपका, मलाई घेवर और आपका दाल बाटी चूरमा। अगला राज्य क्या है आपका, असम है। असम किस नाम से फेमस है तो ये भी आपको बताना है। साथ ही अगर हम असम में बात करें तो इसका क्या पस-, ये सवाल आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है आपसे। बोरा, बोरा क्या है तो याद रखिएगा बोरा एक प्रकार का चावल है जो कहाँ पाया जाता है, जो असम में पाया जाता है। तो बोरा असम में खाए जाने वाले चावल का एक प्रकार है, याद रखिएगा। इसलिए मैं आप लोगों को ऐसे कह रही हूँ क्योंकि ना ऐसे ही आपको एक तरफ स्टेट दे देगा, एक तरफ आपका भोजन दे देगा, स्थानीय भोजन दे देगा, क्षेत्रीय व्यंजन दे देगा और आपको मैच करना होगा, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं हमारे प्यारे मध्य प्रदेश की, जो हमारे छत्तीसगढ़ का ही एक क्या है, छत्तीसगढ़ तो इसका ही एक भाग है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की हम व्यंजन की बात करें तो क्या है, भुट्टे की खीर यहाँ बहुत ज्यादा फेमस है, माना जाता है भुट्टे की खीर। तो ये क्या है, हमारे मध्य प्रदेश का क्षेत्रीय व्यंजन है।
मैंने तो कभी खाया नहीं है भुट्टे की खीर। ये आप, आप लोग कई ऐसे होंगे, आप देखेंगे ना बहुत अच्छा लग रहा है देख देख कर। हम अभी आगे भी जब कल्चर पढ़ेंगे ना तो ऐसा लगता है कि यार हमने ऐसा कभी किया नहीं। और जैसे व्यंजन अभी मैं देख रही हूँ, मैं मुझे मुश्किल से मैं लिट्टी चोखा खाई होंगी और एक हमने क्या देखा था, और ना कि मैं वो केले का जो फूल था वो सब मैंने कभी नहीं खाया है। और ये सब पहले ये अभी हमने जो देखा ना भुट्टे की खीर, ये भी मैंने कभी नहीं खाया, तो अच्छा है, देखने में अच्छा लग रहा है। चलिए अब बात करते हैं हरियाणा की। तो क्या है यहाँ का फेमस? तो यहाँ का फेमस है बाजरा खिचड़ी, बहुत ज्यादा फेमस है। ये है आपका बाजरा खिचड़ी, ये भी मैंने नहीं खाया है। तो ये क्या है आपके हरियाणा का एक व्यंजन है, याद रखिएगा बाजरा खिचड़ी। आपके सवाल लिंग होफेन से पूछता है, नारियल से तली हुई मछली कहाँ खाई जाती है, सरसों के तेल से तली हुई मछली कहाँ खाई जाती है, और ये, ये तीन सवाल आपको देखने को मिलते हैं। अभी तक तो ये इनसे ही सवाल किया है। साथ ही अब हम बात करते हैं झारखंड। झारखंड से भी सवाल बनते हैं आपका, क्या है यहाँ का क्षेत्रीय व्यंजन? तो याद रखिएगा मऊहा रोटी। क्योंकि यहाँ पास क्या रहते हैं आपके जनजाति लोग रहते हैं, तो ये लोग क्या करते हैं, मऊहा रोटी बहुत ज्यादा एक फेमस डिश है, याद रखिएगा मऊहा रोटी। अब मैं बता रही हूँ कि अब एग्जामिनर ना प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन ना करके उसी में क्या करेगा, मॉडिफाई करेगा, तो थोड़ा आपको दिमाग लगाकर पढ़ना है। तो ये क्या है, मऊहा रोटी है, और ये है रुगड़ा। रुगड़ा मतलब मशरूम होता है। वहां के लोग जो झारखंड के लोग हैं वो मशरूम को क्या बोलते हैं, रुगड़ा बोलते हैं। तो याद रखिएगा अगर आपसे एग्जामिनर सवाल पूछे कि झारखंड में मशरूम को किस नाम से जाना जाता है, तो मशरूम को रुगड़ा के नाम से जाना जाता है। इस चीज को आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। ये है हमारा प्यारा छत्तीसगढ़, जो मेरा राज्य है, यहाँ मैं रहती हूँ। छत्तीसगढ़ की हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में क्या फेमस है, तो छत्तीसगढ़ में आपका क्या है, ये बोरा भासी बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। छत्तीसगढ़ के लोगों का मानना है कि जब हम रात के भोजन को सुबह ग्रहण करते हैं तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या होता है, बहुत अच्छा होता है। तो ये यहाँ का क्या है, फेमस डिश है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम गुजरात की। गुजरात के बारे में आप सभी जानते हैं, सबसे बड़ा जो स्टैचू है वो कहाँ है, हमारे गुजरात में ही है। हमारे जो प्रधानमंत्री भी थे वो कहाँ से थे, थे मतलब हैं अभी भी गुजरात के। गुजरात के प्रमुख खाद्य ढोकला, चटनी, लेमन राइस, मिठाई हैं। क्या क्या है? ढोकला, चटनी, लेमन राइस, मिठाई है। वलसाड स्टेशन गुजरात में। अच्छा, ये क्वेश्चन आपका बना हुआ है, वलसाड स्टेशन, इसको याद रखना है आपको, यहाँ से सवाल बनते हैं। यहाँ बटाटा वड़ा और पूड़ी साग मशहूर है। गुजरात का ना बहुत सारा जो क्षेत्रीय व्यंजन है ना वो बहुत ज्यादा फेमस है, यहाँ के लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं क्षेत्रीय व्यंजन को।
अब हम बात करते हैं मेघालय की। क्या है मेघालय की विशेषता, क्या विशेषता है यहाँ के व्यंजन की? तो मेघालय में सोचिए मछली की चटनी खाई जाती है। याद रखिएगा मेघालय में जो मछली की चटनी खाई जाती है उसे स्थानीय भाषा में क्या कहते हैं? उसे स्थानीय भाषा में तुग तब कहते हैं। क्या कहते हैं? तुग तब। एग्जामिनर सवाल बनाएगा, घुमाएगा तो ऐसे ही बनाएगा और ज्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो मछली की चटनी को मेघालय में क्या कहा जाता है? तुग तब कहा जाता है। मैंने कभी खाया नहीं है, लेकिन कभी मौका लगे तो आप लोग जरूर खाइएगा। तो ये क्या आपका तुगतब है जो कहाँ पाया जाता है? मेघालय में पाया जाता है और इसे हम मछली की चटनी बोलते हैं। टमाटर की चटनी हमारे छत्तीसगढ़ में बहुत फेमस है और मछली की चटनी कहाँ फेमस है? आपके मेघालय में फेमस है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम किसकी? पश्चिम बंगाल की। क्या है पश्चिम बंगाल? अच्छा, पश्चिम बंगाल की क्या विशेषता है, ये किससे टूट कर बना है या किस कारण से इसका नाम पश्चिम बंगाल पड़ा है, कोई इसका आंसर बता सकता है? चलिए कमेंट बॉक्स में बताइएगा। पश्चिम बंगाल में ना रसगुल्ला बहुत ज्यादा फेमस है और आपका दाब छिन छिनगरी या छीनगरी, दाब छीनगरी बोलते हैं जिसे झींगा, हम लोग अपने सामान्य भाषा में झींगा बोलते हैं, लेकिन आपका जो पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल में जो झींगा है, झींगा मछली है एक प्रकार की, तो इस झींगा मछली को क्या बोलते हैं ये लोग? दाब छीनगरी बोलते हैं, ठीक है। और रसगुल्ला फेमस है, रसगुल्ला हम सभी का फेवरेट होता है। अब बात करते हैं वेलकम नागालैंड। नागालैंड की क्या विशेषता है, नागालैंड को हम समझेंगे। ये भी अपने आप में, ये सभी क्या है, हमारे फेमस राज्य हैं। चलिए, यहाँ पास बांस का कोपल खाया जाता है, साथ में हमारे छत्तीसगढ़ में भी, मध्य प्रदेश में भी, आसपास जो स्टेट है ना वहां भी ये खाया जाता है। मोमोस, अच्छा नागालैंड में मोमोस बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। यहाँ से अभी तक तो सवाल नहीं बने हैं। बांस का कोपल इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ये सारी चीजें हैं। साथ में झींगा को उस राज्य में क्या कहते हैं और मशरूम को झारखंड में क्या कहते हैं, ये सभी आपको याद रखना है। अब बात करते हैं हम यूपी की, उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश राज्य में क्या स्थानीय व्यंजन फेमस है? तो यहाँ पर फेमस आपका कचनार की फूल, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी सवाल बना है। मतलब अभी हम इतने सारे स्टेट देखे ना, उसमें से चार पांच स्टेट ऐसे हैं जहां से डायरेक्टली सवाल आपका एग्जामिनर करता है। तो याद रखिएगा यूपी में कचनार के फूल की सब्जी सबसे ज्यादा खाया जाता है। अगर केले के फूल की सब्जी पूछे तो केले के फूल की सब्जी कहाँ पाया जाता है? केले से केरल। और कचनार की फूल की सब्जी कहाँ खाया जाता है? तो ये खाया जाता है आपके यूपी में, ठीक है। ये आपके कचनार की फूल है और इससे बनी सब्जी, ठीक है। तो ये हो गई हमारे कचनार के फूल की सब्जी।
अब बात करते हैं जय महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र की हम बात करते हैं। क्या है महाराष्ट्र का प्रसिद्ध भोजन, ये देखेंगे हम। चलिए, महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकोड़े बनाए जाते हैं। अब देखिए, फूल से संबंधित आपको तीन फैक्ट मिल गए। कौन कौन से फैक्ट मिल गए? सबसे पहले केरल में हमें फैक्ट मिला। क्या फैक्ट मिला? तो केरल में हमने देखा कि केरल में क्या किया जाता है, केले के फूल की सब्जी बनाई जाती है। फिर इसके पहले हमने कौन सा स्टेट देखा? तो इसके पहले हम देख रहे थे ये वाला स्टेट, कौन सा आपका? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में हमने क्या देखा, कचनार के फूल की सब्जी बनाई जाती है और केरल, केरल में केले की सब्जी की फूल बनाई जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या है आपके महाराष्ट्र में सहजन के फूल की सब्जी, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। यहाँ से सवाल ऑलरेडी बन चुके हैं। महाराष्ट्र में सहजन के फूल का पकोड़ा, केरल में केले के फूल की सब्जी, और इसके पहले यूपी में का, अ, कौन सा हम फूल देखे थे? अ, आपका कचनार की फूल, ठीक है। कचनार को याद रखिएगा, कचनार हो गया आपका यूपी में और सहजन हो गया आपका महाराष्ट्र में और केरल में केला हो गया, ठीक है, केले की फूल, तो याद रखिएगा। पौधों का खाए जाने वाला भाग, ये यहाँ से सवाल आपके बनते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर हम बात करें पत्ती, तो हम पौधों में पत्ती का क्या क्या खाते हैं, तो आप सभी अरबी खाते हैं, धनिया पत्ता, गोभी, पालक, है ना, जितनी भी भाजी होती है वो सब खाते हैं, कड़ी पत्ता। फूल में हम क्या खाते हैं, हमने देखा सहजन। सहजन कहाँ खाया जाता है? महाराष्ट्र में, ठीक है। हमने देखा भी क्या, सहजन के पकोड़े कहाँ खाए जाते हैं, तो महाराष्ट्र में। केला आपके केरल में, और कचनार कहाँ पाया जाता है आपके यूपी में। आप लोगों को याद ना है तो ऐसे यूपी में ना ऐसे बहुत पीटते हैं, ठीक है, तो ऐसे आप याद सक, कर सकते हैं कचनार, पैर से, पैर से बहुत वो करते हैं, इसलिए आप लोग इसको कचनार करके याद रखिएगा। मतलब कचनार मतलब यूपी, क्योंकि मुझे भी डाउट होता था। सहजन महाराष्ट्र और केला से आप केरल याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया केरल। कली, कली किसकी खाई जाती है, तो लौंग की कली खाई जाती है। जड़ किसका खाया जाता है, मूली, गाजर, चुकंदर। तो ये आपको याद रखना है, यहाँ से सवाल बनते हैं। अगला है तने की हम बात करें तो जब हम जड़ और तना पढ़ रहे थे तब हमने ये टॉपिक समझा था, अदरक, आलू, प्याज, कमल, ककड़ी, ठीक है। बीज में हम क्या खाते हैं, सरसों, गेहूं, धान, बाजरा, चना। छाल में हम क्या खाते हैं, दालचीनी खाते हैं। दालचीनी बहुत ज्यादा जब हमारा गला बैठ जाता है तो उसको मेडिसिन के रूप में यूज किया जाता है, तो अच्छा होता है दालचीनी। आपका फली हम मटर खाते हैं, सहजन खाते हैं। तो ये क्या हो गया आपका पौधों के प्रमुख भाग हो गए जिसको हम खाते हैं, और यहाँ से भी सीटेट के सवाल बनते हैं, तो इग्नोर नहीं करना है, दोबारा वीडियो को देखना है, नोट्स बनाते चलना है।
चलिए, तो आज की कक्षा में हमने क्या पढ़ा? आज की कक्षा में हम भारत के प्रमुख क्षेत्रीय व्यंजन को देखे, साथ ही पौधों के प्रमुख खाए जाने वाले भाग को हम समझे। एक बार फिर हम रिवीजन कर लेते हैं, फिर हम अपनी कक्षा समाप्त करेंगे। चलिए, हम देख रहे थे भारत के क्षेत्रीय व्यंजन, जिसमें हम सबसे पहले क्या देखे? बिहार देखे। बिहार में सबसे ज्यादा क्या खाया जाता है? तो बिहार का जो क्षेत्रीय व्यंजन है वो खूबी की लाई और क्या है, लिट्टी चोखा है। साथ ही हमने कौन सा राज्य देखा? फिर हमने गोवा देखा। आप देख सकते हैं गोवा में क्या है, आपके नारियल का पेड़ बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो यहाँ पर मछली को किससे तला जाता है? तो इसमें आपकी मछली को, ये आपकी मछली है, ठीक है, ये आपकी मछली है और साथ में तो इस मछली को किससे तला जाता है? तो मछली को यहाँ पर नारियल के तेल से तला जाता है, ये विशेषता हो गई। साथ ही मछली तलने की बात आए तो याद रखिएगा सरसों के तेल से किसको तला जाता था, किस राज्य में तला जाता था, तो ये भी हमने देखा था। अब बात करते हैं हांगकांग। हांगकांग में क्या है? तो हांगकांग में जो सांप होते हैं, सांपों से एक व्यंजन बनाया जाता है जिसे हम कहते हैं लिंग हु फेन। तो ये भी क्या है, इंपॉर्टेंट है, ये हमने देखा, ठीक है। ये क्या हो गया आपका, लिंग हु फेन हो गया, यहाँ से सवाल बनते हैं। दूसरा है आपका कश्मीर। कश्मीर में क्या फेमस है? तो याद रखिएगा कश्मीर में क्या किया जाता है, मछली सरसों तेल में तला जाता है, ये भी हम देख चुके हैं। और गोवा में नारियल तेल से तला जाता है। केरल में क्या है, केला, केला का जो फूल होता है उससे क्या बनाया जाता है, सब्जी बनाया जाता है, तो ये फेमस है, ठीक है। ये हो गई आपका केले का फूल और ये हो गई सब्जी, हम देख चुके थे। फिर हमने क्या देखा था, फिर हमने राजस्थान देखा था। राजस्थान में क्या फेमस है आपका, राजस्थान में, तो राजस्थान में आपका मलाई घेवर, घेवर बहुत ज्यादा फेमस है और दाल बाटी चूरमा यहाँ का फेमस है। बस्तर में क्या फेमस है, बस्तर में आपका लिट्टी चोखा फेमस है। अब बात करते हैं असम की। असम में हमने क्या देखा था, असम में हमने देखा कि यहाँ एक चावल है बोरा नाम का, जो बहुत ज्यादा यहाँ खाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से सवाल ऑलरेडी बन चुके हैं। अगला है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में क्या फेमस है, तो मध्य प्रदेश में हमने देखा था भुट्टे का खीर, भुट्टा जो हम लोग खाते हैं ना उसका खीर बहुत ज्यादा फेमस है। अगला देखेंगे हरियाणा। हरियाणा में क्या फेमस है, हमने क्या देखा था हरियाणा में, तो हमने देखा था कि यहाँ पर बाजरा खिचड़ी बहुत ज्यादा फेमस है, बाजरे की रोटी पंजाब में बहुत ज्यादा खाया जाता है। तो ये सब क्या है, आपके फेमस डिशेज हैं। बात करें हम झारखंड में, तो ये क्या है, वहाँ के जनजाति लोग हैं जो मशरूम को रुगड़ा कहते हैं। साथ ही महुआ की रोटी बहुत ज्यादा फेमस है, कितना स्वादिष्ट दिख रहा है महुआ का रोटी, तो ये यहाँ फेमस है। फिर हमने क्या देखा था, फिर हम प्यारे छत्तीसगढ़ को भी देखे थे जहाँ पर बोरावासी खाया जाता है जिसे हेल्थ के लिए अच्छा माना जाता है। साथ ही गुजरात की हम बात करें तो गुजरात में बहुत सारा जो डिश है वो फेमस होता है, जैसे जैसे आपका ढोकला, चटनी, लेमन राइस, मिठाई। और वलसाड स्टेशन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ऑलरेडी सवाल बन चुका है। बटाटा वड़ा और पूड़ी साग मशहूर है कहाँ? आपके गुजरात में। फिर हमने मेघालय को देखा, मेघालय में भी हमने क्या देखा था? हमने देखा था मछली की चटनी। अगर टमाटर की चटनी बोले तो छत्तीसगढ़, ठीक है, और मछली की चटनी बोले तो आपका तुगतब। अच्छा, और छत्तीसगढ़ में ठीक ठीक एक चीज और डिश है आपका, एक चीज को और ध्यान रखना है, ये ये जो आप देख रहे हैं ना, चटनी से याद आया, याद रखिएगा मछली की चटनी हमने कहाँ देखा? मेघालय में देखा। यहाँ पर चींटी की भी चटनी बनाई जाती है छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में ना चींटी की चटनी बनाई जाती है, जो ऑरेंज कलर का जो चींटी आता है उससे ये चटनी बनाई जाती है। तो ये बहुत ज्यादा क्या है, छत्तीसगढ़ में फेमस है। और यहाँ पर मेघालय में आपका मछली का चटनी फेमस है। फिर हम बात कर रहे थे पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में क्या फेमस है? रसगुल्ला फेमस है और आपका झींगा बहुत ज्यादा फेमस है। और झींगा को यहाँ क्या कहते हैं? दाब छीनगरी कहते हैं, इसको भी ध्यान रखना है। अगला है आपका नागालैंड। नागालैंड में आपका स्वागत है। नागालैंड में क्या फेमस है? तो नागालैंड में बांस का कोपल बहुत ज्यादा फेमस है, क्योंकि यहाँ पर भी जनजाति लोग रहते हैं। मोमोस नेपाल से आया है, ठीक है। उत्तर प्रदेश, यूपी, यूपी में क्या फेमस है? तो हमने कौन सा फूल देखा था? तो हमने कचनार का फूल देखा था, जहां इसकी सब्जी बनाई जाती है, तो ये फेमस है। फिर हमने क्या देखा था? फिर हमने महाराष्ट्र देखा। महाराष्ट्र में क्या फेमस है? तो याद रखिएगा महाराष्ट्र में सहजन के फूल के पकोड़े खाए जाते हैं। फूल से तीन क्वेश्चन हो गए। और फिर हमने पौधों का खाए जाने वाला प्रमुख भाग को देखा, जिसमें जड़, तना, पत्ती, कली, ये सारी चीजें हमने देखा। आज के लिए इतना ही, कल हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.